हेलो, इस वीडियो में आज हम फंक्शन के अंदर return keyword कैसे यूज़ किया जाता है इसके बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम return keyword ये होता क्या है, तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन है, the return keyword is used to return a value from the function, a function may or may not return a value. तो ये इसकी डेफिनेशन है। अब हम ये सीखेंगे कि फंक्शन के अंदर return keyword का प्रोग्राम कैसे लिखा जाता है, इसके बारे में जानेंगे। तो फंक्शन के अंदर return keyword को कैसे यूज़ किया जाता है इसको हम प्रोग्राम के ज़रिए समझेंगे। यहाँ पे प्रोग्राम है, write a program to demonstrate the use return statement in function. तो इस प्रोग्राम को हम नोटपैड में यूज़ करेंगे। तो ये हमने नोटपैड को ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे फंक्शन के अंदर return keyword को कैसे यूज़ किया जाता है इसके बारे में इस प्रोग्राम में सीखेंगे। अगर हमें क्वेश्चन किया जाता है कि दो वैल्यूज़ में मैक्सिमम वैल्यू हमें बताएं या दो वैल्यू में मिनिमम वैल्यू हमें बताएं, तो ये हम यहाँ पे फंक्शन के अंदर return keyword के ज़रिए यहाँ पे इसको करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे एच टी एम एल, इसके बाद बॉडी, इसके बाद एच वन स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद php को स्टार्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे फंक्शन। ये देखो फंक्शन लिखा हुआ है। इसके बाद मैक्सिमम, ये हमने फंक्शन नेम दिया हुआ है कि मैक्सिमम वैल्यू बताओ, और इसके राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है variable x comma variable y, और राउंड ब्रैकेट को हमने क्लोज किया। इसके बाद करली ब्रैकेट इसको ओपन किया। इसके बाद यहाँ पे हम इफ एल्स कंडीशन यूज़ करेंगे। इफ़, ये देखो इफ़ यहाँ पे यूज़ किया, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई। तो मैक्सिमम वैल्यू पूछी है तो यहाँ पे लिखेंगे हम variable x is greater than variable y और राउंड ब्रैकेट को हम यहाँ पे क्लोज करेंगे। इसके बाद करली ब्रैकेट इसको ओपन करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे रिटर्न वेरिएबल एक्स। तो यहाँ पे हम return keyword यूज़ करेंगे। अगर ये वैल्यू सही है तो हम यहाँ पे प्रिंट करके बताए, अगर ये सही नहीं है इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट इसको क्लोज करेंगे, फिर लगाएंगे एल्स, इसके बाद करली ब्रैकेट ओपन, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे रिटर्न वेरिएबल वाई, इसके बाद करली ब्रैकेट इसको क्लोज करेंगे और यहाँ पे एक और करली ब्रैकेट है इसको भी क्लोज करेंगे। ये देखो ऊपर यहाँ पे हमने करली ब्रैकेट ओपन की थी तो यहाँ पे हमने इसको नीचे बंद कर दिया। अब यहाँ पे हम वैल्यूज़ को रखेंगे। यहाँ पे देखो वेरिएबल ए is equal to twelve और यहाँ पे variable b is equal to thirty five. ये दो यहाँ पे वैल्यूज़ हमने भरी, इनमें से कौन सी वैल्यू मैक्सिमम है वो हमें बताए। फिर इसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे variable value is equal to maximum, round bracket में हमने लिखा हुआ है variable a comma variable b, इनमें से मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है ये बताए। इसके बाद राउंड ब्रैकेट इसको क्लोज किया हुआ है, इसके बाद सेमीकोलन, और यहाँ पे ये देखो स्टेटमेंट लिखी हुई है echo the max of variable a and variable b is, यहाँ पे variable value backward slash n, इसके बाद सेमीकोलन लगाया हुआ है और यहाँ पे php को बंद किया हुआ है, इसके बाद एच वन को बंद किया हुआ है, इसके बाद बॉडी को बंद किया हुआ है और यहाँ पे एच टी एम एल को बंद किया हुआ है। तो ये हमने फंक्शन के अंदर यहाँ पे return keyword यूज़ किए हुए हैं। ये देखो एक return keyword यहाँ पे हमने यूज़ किया, एक यहाँ पे यूज़ किया। अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो ये कंडीशन ट्रू होगी, अगर ये ट्रू हो जाती है तो आगे इसको चेक नहीं करेगा। अब फंक्शन में हमें ये चाहिए कि मैक्सिमम वैल्यू हमें दो वैल्यूज़ में बताए। ये देखो एक वैल्यू 12 है, एक 35 है, तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है ये बताए। इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, सेव करेंगे। ये फाइल पे गए, इसके बाद सेव एज पे गए। सेव एज पे जाने के बाद हमने यहाँ पे सी ड्राइव पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे विंडो 64 यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू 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 इस पे क्लिक किया। इसके बाद प्रोजेक्ट फोल्डर इसके ऊपर क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम फाइल नेम देंगे एच जे, ये फाइल नेम दिया हमने, डॉट php, ये फाइल एक्सटेंशन लगाएंगे। इसके बाद इसको सेव कर देंगे। यहाँ पे सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे मिनिमाइज करेंगे। इसके बाद बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे टास्क बार में हम क्लिक करेंगे यहाँ पे बाम सर्वर के ऊपर और यहाँ पे जाएंगे लोकल होस्ट, इसको ओपन करेंगे। ये लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर लिखेंगे लोकल होस्ट, इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट लिखा, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद फाइल नेम लिखेंगे एच जे, इसके बाद डॉट php ये लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये प्रिंट होके आ गया, the max of 12 and 35 is 35। दो वैल्यू है, 12 है और ये 35 है, तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू जो है वो 35 है। तो ये देखो यहाँ पे हमने ये रिटर्न वेरिएबल यहाँ पे यूज़ किया था, वेरिएबल एक्स या तो ये बताए या रिटर्न वेरिएबल वाई, इनमें से वैल्यूज़ बताए। तो यहाँ पे हमने वैल्यूज़ भरी थी, ये देखो वेरिएबल ए 12 और वेरिएबल बी यहाँ पे 35, तो इसमें मैक्सिमम वैल्यू जो है वो 35 है, तो 35 यहाँ पे आ गया। ये देखो ई को क्या करे, हमें डिस्प्ले क्या करे, तो यहाँ पे ये डिस्प्ले हमने लिखा था the max of variable a and variable b is value backward slash n, तो यहाँ पे ये प्रिंट होके आ गया the max of 12 and 35 is 35।
अगर फंक्शन में return keyword के ज़रिए हम यहाँ पे मिनिमम वैल्यू निकालना चाहते हैं तो ये भी हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे फंक्शन में यहाँ पे लिखेंगे मैक्सिमम की जगह मिनिमम, तो यहाँ पे हमने लिखा मिनिमम, या फंक्शन कीवर्ड लिखा हुआ है। इसके बाद ये मिनिमम हमने नेम दे दिया। इसके बाद यहाँ पे ये देखो कंडीशन लगाई हुई है, तो इफ़ यहाँ पे वेरिएबल x यहाँ पे लगाया हुआ है ग्रेटर देन, तो यहाँ पे हमने भरा मिनिमम, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये सिंबल चेंज करेंगे, यहाँ पे लेस देन का यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे ग्रेटर देन इसको मिटाएंगे और यहाँ पे लेस देन का यूज़ करेंगे। यहाँ पे इसके बाद लिखेंगे वेरिएबल बाई, इसके बाद राउंड ब्रैकेट इसको क्लोज करेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे यही रहने देंगे जो लिखा हुआ है, जैसे return keyword, इसमें variable x else return keyword, यहाँ पे वेरिएबल वाई, और ये जो यहाँ पे नीचे वैल्यू दी गई है इनको हम ऐसे रखेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है वैल्यू इज इक्वल टू, यहाँ पे मैक्सिमम की जगह मिनिमम लिखेंगे, तो इसको यहाँ से मिटाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे मिनिमम। ये मिनिमम लिखा, मिनिमम लिखने के बाद यहाँ पे ये लिखा हुआ है मैक्सिमम, तो यहाँ पे हम लिखेंगे मिनिमम। ये लिखा, लिखने के बाद ये वैल्यूज़ यही रहने देंगे 12 और यहाँ पे 35। ए की यहाँ पे वेरिएबल ए की 12 वैल्यू लिखी हुई है, वेरिएबल बी की 35। तो इसके बाद हम फाइल को सेव करेंगे। ये देखो फाइल पे गए, सेव पे गए, सेव पे जाने के बाद जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो इनमें से मिनिमम वैल्यू कौन सी है ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं, ये रिफ़्रेश किया तो रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया the minimum of 12 and 35 is 12, तो ये यहाँ पे प्रिंट होके आ गया। तो इस तरह से php में हम फंक्शन में return keyword का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने return keyword के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।